और हमारे साथ लगातार हम एके मिश्रा जी बने हुए हिंदी खबर के राजनितिक सराकार आप स्टूडियो में मौजूद हैं तो एके मिश्रा जी ये मद्दान प्रतीशत की अगर हम बात करें अभी चर्चा आधी भी रह गई थी ये कि मतदाता अगर नहीं चाहेगा कि उस सबर्चा ऑपनेशी बीक्वट कर दो बाते हैं कि पानेंश कैसे नहीं घांते हैं कि थोड़ियोंस्तीज पैडा करते हैं प्रदाते हैं इलेक्शन को लेके मुद्दो को लेकर के अ शुंड़ेश को लेकर गांड़िए को विश्र जो होते हैं वह इस चीज को डेवलप करते है कि हाँ भाई आप घर से निकलो यानि आपके क्यूज को एक्शन में बदलना लोग घर से निकले सरकोप या वोटिंग दे के दिन जो है जाकर के वोट वहां पे दें अब देखे अगर मुद्दे और सारी चीजे बहुत स्ट्रॉंग है तो जो साइकोलोजी होती है वोटर् रहा हो चाहिए कर फाइट अगेंस करप्शन रहा हो यह जो क्यूज थे इतने स्ट्रॉंग पॉलेटिकल ट्रिगर में बगल गए कि पूरी की पूरी पब्लिक जो है चेंज के लिए या अपनी चीजों को पूरा करने के लिए अपने उद्देशों को पॉलेटिकल तरीके स पूरा करने के लिए बहुत बड़ी संख्या में जो है जाकर कि उन्होंने वोट दिया इसलिए आप देखेंगे सब्सक्राइब के अंदर वो उत्सा नहीं है और वह उतना इंप्र्टेंस इस इलेक्शन को नहीं ले रहा है जिसके कारण आपका वोटिंग जो है वह चला ज कि जो 12 फॉरजस बा परसंट सट्रा यहां जितना भी पसुंट्ट को सब्सक्राइब किस तरह को वोट टो इसने परसंटा इंढें तो जाता है तो जादा तर जो हाल कोर शुटर होते हैं यानि जो पार्टी के कार करता है पार्टी से टायर 1 या टायर 2 में जुड़े हूए हैं वह जाते हैं तो वहां पर आपका जो है वोट परसें 50-60 परसें टेरेज जाता है लेकिन जब 70-80% जाता रहता है तो वोटर का अगर आप क्लासिफिकेसन करीए तो टायर 1 में आते हैं जो पार्टी के डायरे सीटियों से जुड़े होते हैं थ्री में वोटर आते हैं जो कि पूरे साल इन एक्टिव रहेंगे पूरे टाइम इन एक्टिव रहेंगे लेकिन जब वोट के टाइम पे महुन बनता है तो वो जागते हैं और सोचते हैं कि हां भाई हमें अपना बोट देना चाहिए और वो जा करके वोट दे आते हैं टायर 4 में वो होते हैं जो टोटली नए इंट्रोड्यूस हुए रहते हैं या जो कभी जो कभी मतलब वोटिंग में इंट्रेस्ट नहीं रखते हैं कई बार जाते नहीं है वोट वोट करने के लिए तो जब बहुत प्लिटिकल क्यूज एंट्रिगर होते हैं तो सारे टायर 1 2 3 4 के जो भी क्लासिफिकेशन हमने आपको बताया है वोटर के सब जो है एक्टिव हो जाते हैं और तभी ये वोट परसंट आपका पचातर असी परसंट परसंट पे जाता है तो अगर ये ट्रेडिशनल वोटिंग होगी पचास परसंट परसंट साट परसंट का जाएगा तो यहां पर पार्टी के टायर वान और टायर टू के वोटर में मेजर उन्ही के कारण यह होते हैं जो पचास परसंट पच्परसंट तक कवर कर लेते हैं तो इसमें रिजाइड भी ट्रेडिशनल जायागा सर अब ट्रेडिशन क्या होगा डिशनल रिजल्ट ही होगा कि 2014 के पहले आप फूलपूर में क्या होता था समाजवादी पर्टी जीती थी margin कितना होता था जो विक्तली करता था जो जीतता था और जो सेकेंड नंबर पर आता था मुष्टिल से 2-4% का vote margin होता था गोरकपूर में आप देखेंगे तो दूर दराज के गवभव में लोगों से मिलना इन सब डे-टू-डे एक्टिविटी से एक पॉलेटिकल बॉंडिंग डेवलप होती है आपके कंडिडेट पार्टी और आपके वोटर्स में पब्लिक के बीच में लगातार 20 सालों से 25 सालों से वह ऐसा काम कर रहे हैं तभी मैं पूलपूर में इस बार अगर बॉंडिंग इतनी जवर्जस रही होती तो उनका लोकल लीडर होता कोई लोकल लीडर है यह चुनाव से क्यों लीडर ले आए तो मौर्या जी के बाद फूलपूर में बीजेपी कोई लोकल लीडर को पैदा कर नहीं पाया इसका मतलब है कि और हार्ड कोर जो ग्राउंड लेबल पर वर्क होना चाहिए वो है ही नहीं तो यह सारे ऐसे फैक्टर्स है जिसके बेसिस पर मैं बोल रहा हूं कि यह यह चीजे जो है फूलपूर के लिए बीजेपी के लिए मुझे डाउट लग रहा है डिशनल गया तो वही दो चार पर चाकों से क्या खबर हैं गुरखपूर फूलपूर से क्या खबर है क्या रुजहान है वहां मतदाता हूंगा जी बिल्कुल बता दूजिस तरीके से लगातार साथ मजे से चुनाओ का मद्दान शुरू हुआ है लेकिन वह उसाम नहीं देखने को मिला है जो होना चाहिए कहीं नहीं जो चुनाओ है उसको कहीं नहीं लोग जो है या तो संदेमान है या चुट्टी का दिन इसलिए अब तक परसेंटेज रहा है तो गोरखपुर का जो सोला तसमलों 80% फिरिजदी मद्दान हुआ है और फूलपूर की बात करें तो फूलपूर में भी 12 तसमलों 20% ही अभी मद्दान हुआ तो कहीं ना कहीं जो लोगों में उस्साह वो कहीं अभी धीमत दिखाए दे रहा है और जो होना चाहिए वह नहीं हो रहा है क्योंकि अगर देखा जाए तो यह चुनाओ बहुत ही आहम माना जा रहा था अच्छा परसंट जा रहा था क्योंकि लगाता सियम्योगी आधितनाथ नहीं भी कही जनसभाएं की लोगों को लुभाने की कोशिद भी कि वही अखलेश जिस तरह के सपा बस पार ने कर गट बंधन किया और इसके बाद जनसभाएं की लेकिन जो कहीं नकार जो जनता में उसा देखने को मिलता साथ जो परसंटेज होना चाहिए वह तक निकल के नहीं आया है इसाथ यह कई हो सकती है चाहिए जो चुनाओ की हो जाए चुटी की सब्सक्राइब कर तो कहीं लोगों में उसा देखने को मिला जो परसंटेज अब तक होना चाहिए वह तक नहीं देखने को मिला जी अक्सर इस तरह के परसंटेज क्या अब रुजहान बताते हैं आने कि जैसा कि मैं आभी पूछ रहा था मिश्रा जी से जो वोटिंग परसं पर्संटेज पर्संटेज, जो बारा, पंदरा, बीस, जो भी प्रतिज़त होगा, उसमें किस तरह की वोटर ने वोट जळा दिया है, यह वोटर है, जो बदलाव चाहता है या यह वोटर है, जो बदलाव नहीं चाहता है? जिस तरीके से नहीं अगर बात करें तो जो परसंटेज अब तक आया है इसे फूलपुर का है वो बारात दसमलों 20% फिजदी मद्दान हुआ है और गोरफपुर का जो है वो 16 दसमलों 80 फिजदी मद्दान हुआ है अगर टोटालाग की बात करते तो 14 दसमलों भी 45 के आसपास परसंटेज निकल के आ रहा है दोनों का तो वह इस तरीके से आँ रहा है लेजिए अब हैं यह वही होटरे हैं जो कहीं कहीं जो रोच की मद्दान करना ही चाहते हैं लेकिर वह लोटो पहब पहु दोर्ग कि और करने अभी तक निकले हैं लोग वो कहने कहीं यह कुछ अभी बदलाव कि मुड़ में यह सिर्फ उनका मद्दान गया है तो जो ऐसे लोग होते जो बदलाव चाहते हूं कापी संख्या में निकलते लोग और यह क्या हवा है क्योंकि हमने यह देखा कि बीजेपी की गोरकपु सब्सक्राइब करें लोग निकल ले रहे हैं तो जो बदलाव नजरिया दिख रहा है क्योंकि यह कहा रहा है कि अच्छा जाएगा जिस तरीके से जन सभाय हूई है और जहीं शिवात है कि इसको दो हजार उननीस का चुना होना है उसको भी लेकर देखा जा रहा है लेकि वह अभी तक वह समी करन नहीं बन पाया है जो बनने चाहिए थे क्योंकि जाहिए से बाता है कि सब की नजर पूरे देश की नजर आज जो दो सभाव लोग सब्सक्राइब के जो उपचुनाओं हो रहे है को गोरपूर पोर्पूर कहीं नहीं लोग जो भी देख परने को नहीं मिला है ठीक है लाल चन बने रही है हमारे साथ लोटिंगे हम आपके बास मिश्रा जी यह अभी जैसे हम बात कर रहे थे चर्चा हमारी हुई थी आपकी मेरी कि यह ज़से लाल चन नहीं बताया कि पृतिश्था का सवाल है हम सुन रहा है पृति एक खे के दो पाहलू में बेजेपी ने सेंट्र उसमें लगबग सारे स्टेट में बना लिया है तो बीजेपी के लिए यह कोई प्रतिस्था का सवाल नहीं है प्रतिस्था का सवाल होता है तो सेंदे से क्या जो गोरगपुर का मत दाता है जो योगी आदितनाथ के साथ हमेशा रहा है उनकी हर जीत में भागीदार रहा है वो इस चीज़ करेगा के नहीं साब यह तो आपकी रणनीती है कोई बात नहीं नहीं मैं बता रहा हूँ यह प् इन दोनों लोगों की डैमेज होगी हाँ बीजेपी के हाई कमान के जो पार्टी के लीडर वो पुछेंगे कि भाई यह इसी लिए वहाँ पार्टी हाई कमान से कोई यह तो नेशनल लेबल पर यह कोई प्रतिस्था का वो नहीं है विपक्ष की अगर बात करें तो वो किस एं है तो उनके अंदर एक खुशी की लाहर जो है दोड़ जाती है सुरेंद्र राजपुत जी हिंदी खबर में आपका स्वागत है और मत्दान चल रहा है प्रतिशत बहुत कम है अभी तक आप लोगों का क्या विश्वास है क्या आकलन है परस्थितियां क्या कहती हैं आपके अनुसार देखिए दो बाते बड़ी पस्थ हैं मेरा एक तो आपके मात जनते मत्दाताओं से नरोज है कि तो प्रतिशत मत्दान करें और उसके बाद ही जलपान या खाना खाना साए एक बात क्योंकि जब तक लोग संत्र में भारी मत्दान नहीं होगा हर सक्ष की लोग सं अगर योगी जी की प्रतिश्था का सवाल नहीं है तो योगी जी 36 सभाएं क्यों कर रहे हैं मौरिया जी की प्रतिश्था का सवाल नहीं है यह लोग संत्र की प्रतिश्था का सवाल है जनता की प्रतिश्था का सवाल है और यहां पर कुछ भी हो हमारा पूरा विश्वात ह कि लोगसंत्र जीतेगा और विपक्षी धल कहीं न कहीं मजबूती से चुनाव लड़ रहे हैं और हमें जीत की अपनी पुरी संभावना है ठीक है लेकिन इसे लेकर आप खुद इस बात को मान रहा हैं कि जो बोटिंग परसेंटेज है वो फ़र चेंज तो नहीं है अभी ते तो आप लोग कोई उमीद नहीं कर सकते न क्योंकि फूलपूर भले ही बीजेपी की ट्रेडिशनल शीट नहीं रही हो गुरपूर में तो हमें नहीं लगता कि कहीं कॉंग्रेस या सपा अपने आपको फाइट में मानेंगी आप और हम लजूमी नहीं है और इसी लोगसंत् पूरे मंदिर के प्रतिश्चा लगी हुए थी तब जागर के क्विरासिक दिवेजी कॉंग्रेस के प्रस्याथी को इसी गोरपूर ने जिताया था लोगसंत्र में कुछ भी संभाव है लोग शाही को आप कुछ मत कहिए लोगसंत्र अपने मददाताओं से मजबूत होता ह जो क्या कहींगे गोरपूर फूरपूर की मददाताओं से क्या कहींगे आप क्योंकि सरकार के लिए तो मतला उनकी नजरों में सरकार का गाम सैटिस्फेक्टरी है या विपक्ष कुछ गिनाएगा क्या मुद्दिन बहुत इस पस्च रूप से विपक्ष तरकार की नातामिया गिना चुका है आज की जिट में मतदान का पर्व है इस मतदान के पर्व में बर्चड के हिस्साले सौ पृतिशत अपनी भागेदारी सुनिक्षित करें और उचिस पृत्याशी को जिता है ऐसा मेरा मानना है ठीक है बहुत शुक्रिया अपना कीमती समें हिंदी ख़बर को देने के लिए सुरेंद राजपूत साहब नेता कॉंग्रे साब का धन्यवाद हम से जुड़ने के लिए एक विश्रा जी ये सिर्फ एक सान्तों ना देने वाली बात है फाइट क्या देख पा रहा है गोरगप जीती रहती है और कॉंफिडेंट होता है ना नंबर वन या नंबर टू पर भी तो दाहर के बोलते हैं जी हमीं जीते हैं कि आप मतलब लोगतंत रहे हैं यह है वो जो सुरेंदर राजपूत जी बोल रहे थे बात यहां डैनामिक्स और स्टेजी के अनालिस की है मैंने आप आपको अगर बिग्निंग जब मैं आया था मैंने तभी बोला था कि अगर आपका बोटिंग जा रहा है तो इट मीज देर इस लो सिगनल फॉर चेंज जो चेंज यह करना चाहते थे सुरेंदर राजपूत जी ने बोला प्रतिस्था का सवाल मैं मानता हूं मैंने बोला भी प्रतिस्था का सवाल ये इंडिविजूल प्रतिस्था का सवाल है योगी जी के लिए उनकी अपनी प्रतिस्था का सवाल है और मौर्या जी के लिए अपनी प्रतिस्था का सवाल है बीजेपी नेशनल पार्टी के लिए ठीक है प्रतिस्था का सवाल है लेकिन वह बहुत जीतने के लिए आपको छोटी जंगे हारनी पड़ती है या लंबी कूद लेने के लिए आपको दो कदम पीछ चलना पड़ता है तो ये बीजेपी की 2019 का आगाज है अब हम आ रहे हैं 2019 में अब 2019 में देखिएगा डैनामिक से अग्दम अलग होगा ऐसा नहीं है कि बीजेपी के तरकत से सारे तीर खाली हो अगर बीजेपी हार भी जाती है तो भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ता शुक्रिया एक मिश्रा जी हम से जोड़ने के लिए अपना कीमदी समय में देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो अब सवाल यह है कि यह आज शाम पांच बई तक आप इंतिजार कीजिए मतदान प्रतीशत क्या रहता है नतीजे के लिए 14 मार्च का इंतिजार रहेगा लेकिन आज घड़ी में जब पांच बजें करेंगे हमारा आकलन इस्थिती राजनितिक सलाकार और जो भी विश्लेशक हैं वह इस पर क्या कहेंगे हिंदी खबर पर यह आपको ब्रीठम देते रहेंगे फिलहाल वक्तिक ब्रीक का है नमस्कार झार्यव हैं इस्थित विलहाल वक्तिक ब्राइ stuffing हैं घμεराइन करेंगे हैं वह इस बंद़isol हैं प्युट्ट भीशज हैँ थाना आकलन तो आकलनखела ओि अ झाल झाल